आज मैं आपको एक राजा के बताने जा रहा हूँ जो भारत देश में मुई थी जिसे हम कभी सोने की चिडिया कहते थे लेकिन अंग्रेज लोगों ने हम आरा सारा सोना भारत से लुटकर अपने देश ले गए लेकिन अभी भी भारत के कई हिस्सों में प्राचीन समय का बहुत सा खजाना कड़ा हुआ है जिसे चोरी हो जाने के डर से जमीन में गार देते थे और उनकी मौत के बाद वो सोना चांदी कही धर्ती के गर्भ में गड़ा हुआ रहेता था ऐसा ही एक घटना मध्य प्रदेश के दांगर जिले के अखेडा गाउ में हो रही है जहां के एक आदमी को एक आत्मा ने बताया कि इस हवेंदी गड़ा हुआ है तो उसने अपनी सरकार को बताया कि एक राजा की आत्मा ने मुझको बताया की जमीन में गड़ा 10,000 तन सोने का रहसे उसने मुझे बताया जो आज के सोने के रेट के हिसाब से इसकी कीमत तो 200 अरब रुपय के लगधग होगी कौन थे राजा राम बक्ष कहां से आया है यह सोना कैसे मौत हुई राजा की आये इन सारे पहलों पर प्रकाश डाले के लिए इतिहासकार चंद्रकान पिवारी के अनुसार क्रांतिकारी शूर्वीर राजा ने सन 1877 की क्रांतिके दौरान अंग्रेजों को जला दिया था वह कौन थे और कबसे वह इस किले में रह रहे थे यह मालूम नहीं था यहां के इतिहासकारों की माने तो 4 जून 1856 की क्रांति में दिलेश्वर मंदिर में चिश्वर राजा है